लोकसभा में मेरे सहयोगी युवा कार्यक्रम खेल राज्य मंत्री, गृह राज्य मंत्री भाई निशित प्रमाणिक जी, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के सम्माननीय अध्यक्ष आदरणीय नरेंद्र बत्रा जी, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष Gyanendra ji, secretary general Rajendra ji, DG Sai Sandeep Pradhan ji, उपस्थित सभी माननीय कोचेस, ऑफिशियल्स और मेरे प्रिय खिलाड़ी साथियों और मीडिया से आए हुए मेरे प्रिय मित्रों, मैं सबसे पहले तो देश के कोने-कोने से आए हुए सभी युवा महिला खिलाड़ियों का देश की राजधानी दिल्ली में मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में KheloIndia वुमेन्स लीग पर आने पर आपका बहुत बहुत स्वागत और बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। साथ ही साथ मैं शुभकामनाएं भी देता हूं हॉकी इंडिया को, स्पोर्ट्स अथॉरिटी को कि KheloIndia women's hockey league under 21 का आयोजन जो करने का संकल्प आपने लिया है, ये एक अच्छा अनुभव सभी खिलाड़ियों के लिए रहे, ये प्रयास सफल हो और जो खिलाड़ी इसमें भाग ले रहे हैं उनको भी एक अवसर मिलेगा उन खिलाड़ियों से मैच खेलने का। कोई भारत में अंडर 19 की टीम में खेलते हैं, कोई सारा साल बेंगलुरु में हॉकी की एकेडमी में पार्टिसिपेट करते हैं। हम जितना मर्जी अपने नेट्स में प्रैक्टिस कर लें, जितना मर्जी रोज़ अपनी अपनी एकेडमीज में प्रैक्टिस कर लें, मैच खेलने में जो अनुभव आता है वो शायद कहीं और नहीं मिलता। मेंटल टफनेस की बात करते हैं, मैच प्रिपेयर्डनेस की हम बात करते हैं, वो आपको मैचेस के माध्यम से ही मिलता है। और खिलाड़ियों के लिए जितने ज़्यादा मैचेस साल भर में मिलें उनको उतना ज़्यादा पता चलता है कि अपने प्रतिद्वंदी, अपने जो ऑपोजिशन के सामने खेलना कैसे है, कैसे compete करना है, किस परिस्थिति में टीम कॉम्बिनेशन बेहतर हो, कैसे आप ज़्यादा गोल दाग सकें, कैसे आप दूसरी टीम को गोल ना करने दें, ये रणनीति भी उसी समय तय होती है। इसलिए ऐसी लीग्स में आपको कभी करनाल से, हिसार से, सोनीपत से, उड़ीसा से, मुंबई से और हिमाचल से या बेंगलुरु से बाहर आकर आप जब दिल्ली में आए हैं तो आप अपनी रोज वाली एकेडमी में नहीं हैं, आप एक नए एटमॉस्फेयर में आकर एक नई टीम के सामने खेल रहे हैं और ये मौका आपको दिया है तो हॉकी इंडिया ने और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने दिया है, जिन दोनों का मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए करता हूँ।
मेरा अपने सभी युवा खिलाड़ियों से अनुरोध रहेगा, निशित जी ने कहा कि हॉकी महिला टीम ने वर्षों वर्षों बाद शानदार प्रदर्शन किया और एक मैच तो ऐसा था जहां शायद कल्पना नहीं की थी, जो हॉकी ऑस्ट्रेलिया है उसकी रैंकिंग भारत की हॉकी टीम से बहुत ऊपर थी, लेकिन उसके बावजूद भी हमारी महिला खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया। कुछ भी संभव हो सकता है, एक अच्छी टीम स्पिरिट के साथ, अच्छी स्ट्रैटेजी के साथ खेलना है। तो यहाँ पर भी मैं एक के बाद दूसरे खिलाड़ियों को थोड़ा सा तरीके से पूछ रहा था, क्या आप इनको हराओगे या दूसरों को हराओगे? तो जिसके अंदर कॉन्फिडेंस है वो वापस जवाब देकर कह रहा था हम इनको जरूर हराएंगे। ये आपके अंदर आत्मबल, आपके अंदर ये भावना होनी चाहिए कि आप कुछ भी करके दिखा सकते हो। कुछ हो ना हो बात की बात है, लेकिन हमारा संकल्प इतना पक्का होना चाहिए, हमारी खेल भावना के साथ खेलने का पूरा प्रयास करना चाहिए और जब भी मैच खेलने जीतने के लिए ही खेलना चाहिए। उसमें कोई दोस्त नहीं है, कोई कुछ नहीं, दूसरा आपका कंपटीटर है, उसको हराने के लिए पूरी ताकत लगानी चाहिए और हराने का पूरा प्रयास करना चाहिए। मैच खत्म हो जाए उसके बाद आप दोस्त हैं, एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, लेकिन जब तक ये लड़ने की ताकत अंदर से नहीं आती कि हमने जीतना ही जीतना है, जीतने के लिए ही खेलना है, वो भावना आप सबके अंदर आनी चाहिए। तभी मैच में ताकत आएगी, तभी आपके अंदर से आपकी पूरी परफॉर्मेंस और आउटपुट बाहर निकलेगी। इसलिए मैं आप सबसे अनुरोध करता हूं कि ये प्रयास है लीग के माध्यम से कि आपको कम से कम छः मैचेस अब मिले, हर टीम को मिले, उसके बाद छः मैचेस अगले फेज में मिले, फिर छः मैचेस मिले, तो आपको लगातार एक साल भर में अगर 18 मैचेस खेलने को मिलते हैं, अपने आप में बड़ी बात है। हॉकी इंडिया को भी मौका मिलेगा कि अच्छे खिलाड़ी जिनने यहाँ पे परफॉर्म किया है वो ट्रायल्स की बजाय इस कंपटीशन के माध्यम से भी देख सकते हैं अंडर 21 में कौन से अच्छे खिलाड़ी हैं। और यही नहीं, केवल मैचेस ही खेलने के लिए नहीं मिलेंगे, 15 लाख रुपए का कैश प्राइज भी इस टूर्नामेंट में मिल रहा है। ये भी एक अच्छी शुरुआत है कि विनर को 5 लाख रुपया मिलेगा, कुल मिलाकर 15 लाख रुपया कैश प्राइज होगा। कई बार क्या होता है, हम केवल कैश प्राइज तक अपने आप को सीमित रखते हैं, लेकिन इसके आयोजन में भी लाखों रुपए का खर्च आता है। कुल मिलाकर खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन खर्चा एक तरफ है, आपको एक सुविधा मिली है, एक प्लेटफॉर्म मिला है। इस प्लेटफॉर्म का उपयोग आपको करना है कि आपको अपना बेस्ट इस पर देना है ताकि इंडिया की टीम में खेलने के लिए आपको भविष्य में अवसर मिल सके। ये टूर्नामेंट एक प्लेटफॉर्म है आपकी परफॉर्मेंस को परखने का।
So you should give your best, try your best, perform to the level so that you should look up to, that you should be selected in future in the Indian team or the Indian camps, so that you can progress well in your life, in your career. तो ज़्यादा ना कहता हुआ, क्योंकि जब हम लोग भी खेलते थे, बत्रा जी ने अब साथ में खड़े होकर कहना, जब हम खेलते थे तब तो आप कहते थे कि भाषण देने आ गया कोई, तो भंगड़ा और भाषण ये बोलेंगे भंगड़ा ज़्यादा अच्छा है। मैं कुछ खिलाड़ियों से पूछ रहा था कि ज़्यादा अच्छा क्या है, हॉकी स्टिक पकड़ोगे कि भंगड़ा करोगे, तो कहते हैं भंगड़ा भी करेंगे और हॉकी भी खेलेंगे। तो यही अप्रोच होनी चाहिए, जब भंगड़े का टाइम है तो भंगड़ा कीजिए, जब खेलने का टाइम है तो हॉकी स्टिक के साथ बेस्ट परफॉर्म कीजिए। So wishing you all the best and announcing this KheloIndia Women Hockey League under 21 Open. Wish you all the best. Thank you.